जहाँ पर यह शटर है इसके अंदर से करोडो रुपे की सोने की डायमंड की जोईलरी पर चोरो ने हाथ साथ की दिली के पौश इलाके निजामुद्दीन में एक जोईलरी की दुकान के अंदर करोडो रुपे की चोरी की गई है और इस चोरी को बेहद एक पूरी की पूरी साजिश रच कर अंजाम दिया गया है इस वक्त मौजूद है निजामुदीन में और निजामुदीन में ये उम्राओ सिंग जोहलर्स नाम की जो आप दुकान देख रहे हैं फिलाल मैं आपको अंदर की यहाँ पर तश्मीरे दिखा दूँ अंदर इस वक्त क्राइम टीम मौजूद है पुलिस के लोग मौजूद है और पूरी तरीके से इंस्पेक्शन इस शोरूम का किया जा रहा है असल में जो यहाँ के मालिक हैं उनके मौताबिक रविवार की रात को इस शोरूम को जब बंद करके यहाँ से गए स्वामवार की छुटी होती है और आज जब उन्होंने यहाँ पर आकर देखा तो उनकी आखे खुली की खुली रह गए क्योंकि आप सामने जितने यह काउंटर्स देख रहे हैं जहाँ पर जोयलरी रखी होती है सब पूरी तरीके से खाली थे दुकान के मालिक के मौताबिक तकरीबन 20 से 25 करोड रुपे की चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया है और जिस तरीके से इस वारदात को अंजाम दिया गया आप इधर भी देख सकते हैं कुछ काउंटर है जहाँ पर अभी समान रखा हुआ है पुलिस की टीम अंदर अभी पूरी तरीके से जाच कर रही है असल में शुरुवाती जानकारी के मताबिक ये जो आप ग्राउंड फ्लोर देख रहे हैं इसके उपर जो च्छत है बगल की च्छत से चोर इस बिल्डिंग की च्छत में दाखिल होते हैं दाखिल होने के बाद जो जीने का दरवाजा होता है हाला कि उसमें अंदर से ताला लगा होता है लेकिन वो उस दरवाजे को तोड़ते हैं और दरवाजे को तोड़ने के बाद वो सीधा नीचे आते हैं और नीचे आने के बाद यहाँ पर जितनी भी जोएलरी रखी होती है जिसमें गोल्ड की जोलरी होती है, डायमंड की जोलरी होती है, दुकान के माली के मुताबिक तकरीबन 20-25 करोड रुपे की चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया है जितने CCTV कैमरे यहाँ पर लगे हुए थे, उनके DVR को पुलिस ने फिलाल अपने कबजे में ले लिया है, CCTV को पूरी तरीके से खंगाला जा रहा है यह कौन चोर है, क्या यह पहले से जानते थे कि सौमवार को दुकान बंद रहती है, किस तरीके से बगल की दुकान से इस शोरूम के अंदर इन्हें एंट्री करनी है, छट के रास्ते और ऐसा तभी संभव है, जब किसी ने पहले से रेकी करी हो, क्या कोई दुकान का करमचारी इसमें शामिल हो सकता है, या फिर कोई ऐसा चोर जिसने बाकाइदा पहले जो आसपास की छटे हैं, यहां से रेकी करी हो, यह पता लगाने की कोशिश करी हो, कि अगर इस शोरूम के अंदर किसी वारदात को अंजाम देना है, तो किस तरीके से वो बगल की छट से इस शोरूम में एंट्री कर सकता है, फिलाल पुलिस की टीम मौके पर है, जितने रिष्चदार है, जो यहां के मालिक हैं, वो भी यहां पर पहुंचे हुए है, उनके रिष्चदार पहुं कि चोरों को पहले से पता था कि यहां पर कितनी जोयलरी है, किस तरीके से रेकी करके करोडों की जोयलरी पर हास साफ करना है, इसी थियोरी को लेकर फिलाल पुलिस चल रही है, और CCTV फुटेज के आधार पर आरोपी चोरों को पकड़ने की कोशिश की जा रही है, कैमरामें अब है पराशर इंडिया टीवी, दिल्ली के निजामोदिन इलाके में चोरों ने जिस चतुराई से करोडों की जोयलरी पर हास साफ किया, इस वक्त उस जोयलरी शोरूम के सामने एक छट पर मौजूद है, और यहां से हम आपको पूरा घटना करम समझाने की जोयलरी पर हा की कोशिश करते हैं कि आखिरकार कैसे चोरों ने इस वारदात को अंजाम दिया होगा, मेरे पीछे यह जो सामने आप जोयलरी शोरूम देख रहे हैं, काफी पुरानी बड़ी दुकान है, उम्राव सिंग जोयलर्स के नाम से यह दुकान है, और जिसका पहले नाम शिरी माह जवी राय नमा जोयलर्स, जैन जोयलर्स के नाम से यहां पर यह शोरूम हुआ करता था, फिलाल आप देख सकते हैं, नीचे तमाम यहां पर भीड लगी हुई है, और जहां पर यह शटर है, इसके अंदर से करोडो रुपे की सोने की डायमेंड की जोयलरी पर चोरों ने हा किस सरीके से चोरी हुई है, वहां से सबूद इखटे किये जा रहे हैं, जानकारी यह मिल रही है, कि यह जो सामने आप छट देख रहे हैं, कि चोर जो है, वो आसपरोस की किसी चट से, यह जो सामने आप लोहे का जीना देख रहे हैं, इस से जो जोयलरी शोरूम है, इसकी वारदात को अंजाम दिया जा सकता है वह इस जीने के रास्ते आसपरोस की छट से इस चट पर कूपते हैं पूदने के बाद जो बिल्कुँ सामने आपको जीना नजर आ रहा है जो जीने के बगल में दरवाजा है उस दरवाजे को तोड़ते हैं तोड़कर वो नीचे जाते ह ग्राउंड फ्लोर में जाते हैं और वहां से जो जो ज्री रखी होती है सोने की और डाइमंड की उस पर हास साफ कर लेते हैं। जो यहां के शोरूम के मालिक हैं उनका ये कहना है कि रविवार की रात को वो अपनी दुकान अपना शोरूम बंद करके यहां से गए थे। और सौमवार को यहां की छुटी होती है मार्किट की तो इस शोरूम बन था जब आज वो यहां पर पहुंचे तो उन्होंने देखा कि ताला टूटा हुआ है उपर का और करोडों रुपे की जोलरी जो है उनके मुताबिक तकरीबन 20-25 करोडों रुपे की जोलरी पर चोरों हास साफ कर दिया था अब हैरानी इस बात की है कि बिना किसी जानकारी के बिना रेकी करे कोई इतने बड़े शोरूम के अंदर दाखिल नहीं हो सकता पौश इलाका है निजामोदीद का यानि कि ऐसा भी हो सकता है कि जो चोर थे वो पहले से इस इस इलाके से इस शोरूम से बाकिफ थे क्या कोई यहां काम करने वाले लोग हो सकते हैं कोई पूर्व करमचारी हो सकता है जिसने प्रॉपर रेखी कि आस्पड़ोस की छत से वो इस शोरूम की छत पर दाकिल हुआ दरवाजा तोड़कर नीचे गया और करोडों की जोलरी पर हास साफ कर दिया पूलिस इंवेस्टिकेशन कर रही है खुड डीसीपी यहां पर पहुंचे हुए हैं क्राइम टीम पहुंची हुई है सबुच जोटाए जा रहे हैं और साथ ही सीची टीवी का जो डीवियार है उससे आरोपियों की पहचान करने की कोशिश की जा रहे है आस पर उसके लोग ह सब्सक्राइब कर रहे हैं तो कोई पहले से ऐसा होगा जिसने रेकी करी हो या फिर कोई पुराना आदमी हो सकता है जो जानता हो कि कहां पर क्या समान रहे हैं अप लोग को यह चोरी आपने सुनी की करोडों की पहुश इलाका है आपको अब क्या पुलिस प्रिशाषन से आप लोग क्या चाहते हैं पर यह सुरक्सा ही चाहेंगे क्योंकि यह चोडी जो है हमारे आसपास कि छेतर में तो नेर्शल सी बात है कि वहाँ वाजारते तो होती रहती है चोटी पुटी चोरी के अभी फरवरी में हमारे जंगपरा बहुत शिंबंदी जंगपरा रोपा इस्थित हैं उसमें चोरी हुई थी उसके सारे बहुआनों के छतर मोकूट और बहुआन सिंब की जलहरी चांदी सारे चोंदी चोरी करके लिए तकरिम तो 25-30,000 रुवरी का समालता हुई चोरी हुआ अभी उसका भी कोई मतलब जानकारी नहीं मिल पाई यह चोरी नहीं होते हैं आप लोग भी हाँ पर अपना काम करते हैं इस चोरी के बारे में क्या जानकारी हुआ है यह तो खुदी क्या होगा जानकारी है इस शोरूम की छट पर पहुची हुई है और यह पता करने की कोशिश करिए कि किस तरीके से चोर जो है वो आसपोड़ोस से इस शोरूम की छट पर दाखिल हुए होंगे फिर सामने लोहे का जो जीना है उससे नीचे पहुचे होंगे और जो आप दरवाजा देख रहे हैं स सामने जो खुला हुआ है उस दर्वाजे को तोड़कर जो चोर है वो नीचे गए होंगे और फिर उन्होंने ना केवल चोडी की वारदात को अंजाम दिया बलकि शोरूम में एक स्ट्रॉंग रूम है जहां पर मजबूत दिवार होती है उसके अंदर काफी जोली रखी हुई थी उसमें बड़ा छेट किया तोड़ा उसे और वहां से भी उन्होंने करोडों की जोली पर हाथ साफ कर दिया तो फिलाल इंवेस्टिकेशन हो रही है इलाके के लोग बता रहे है और आस पड़ों से अनुमान लगा जा रहे कि क्या पीछे से कोई आ सकता है या फिर लेफ वाली छट क्योंकि हाइट की बराबर की छट है वहां से किसी ने एंट्री की हो सकती है और वो नीचे गया होगा लेकिन क्या कोई पूर्व करमचारी इस बड़ी चोरी की वारद अब है अब है पराशर इंडिया टीवी दिल्ली